अस्सलाम जी, indian chandryan 3 ने चाँद पर सॉफ्ट लैंडिंग कर ली है और ये सॉफ्ट लैंडिंग अब से ठीक एक मिनट पहले जो है वो हुई है। और जो इंडियन साइंटिस्ट हैं और जो इनका इदारा है स्पेस का इसरो, ये लाइव मनाजिर अपने पेज पर दिखा रहा था, जिसको Indian space and research organisation कहा जाता है। और तकरीबन इसको पाँच से छः लाख लगभग लोग जो हैं इन इसरो के लाइव पेज पर देख रहे थे। और जो दूसरी वेबसाइट्स हैं जिन्होंने इसकी डोमेन ली और इसको लाइव दिखाया, तो कहा जा सकता है कि करोड़ों लोगों ने इस सॉफ्ट लैंडिंग के लैंडिंग को जो है अपनी स्क्रीन पर देखा। और नरेंद्र मोदी जो कि इस वक्त साउथ अफ्रीका के दौरे पर हैं, उन्होंने जोहान्सबर्ग से एक वीडियो लिंक के जरिए से इंडियन साइंटिस्ट की मौजूदगी में इस सॉफ्ट लैंडिंग को ना सिर्फ देखा, और जैसे ही इसने लैंड कर लिया, इसके दो इंजन जो थे उस वो चले और बाकायदा तौर पर सॉफ्ट लैंडिंग बड़े पहले धीरे धीरे अंदाज में होती रही। और अब जो है इंडिया, मैं ये कह सकता हूँ कि रशिया और अमेरिका के बाद वो मुल्क बन गया है जिसकी चाँद पर हुकूमत होगी। और ये जो chandrayaan 3 है ये पानी की तलाश करेगा और अगर पानी मिल जाता है, और ये मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। और फिर ये भी पता लगाया जा सकेगा कि चाँद पर ज़िंदगी मुमकिन है भी या नहीं। तो ये पानी की तलाश के लिए ये जो है मिशन भेजा गया है। इससे पहले चंद्रयान 1 और 2 भी भेजे गए, लेकिन वो नाकाम हो गए थे। लेकिन ये जो एक सॉफ्ट लैंडिंग है, ये स्पेस टेक्नोलॉजी और स्पेस के बारे में जो हमें बहुत सी चीज़ें हैं we need to discover, वो दुनिया को मिलेंगी। तो बहैसियत हमसाया जिस तरीके से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में वो बहुत आगे जा रहे हैं, तो खिराज तहसीन के मुस्तहिक हैं तमाम इंडियन साइंटिस्ट, नरेंद्र मोदी जी, और उनको जो इनकी अवाम है उनको भी मुबारकबाद जो है कहीं ना कहीं देनी चाहिए। और यहाँ पर एक दिलचस्प अमर यह है कि जब इंडिया ने अपनी chandrayaan 3 को भेजा था चाँद पर, तो आपको पता होगा कि उसके चंद दिन बाद इलेवन अगस्त को रूस ने भी अपना एक जो है वो खलाई जो मतलब तहकीकाती एक मिशन था उसको भेजा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो लैंड नहीं कर सका और वो तबाह हो गया था। तो कहा जाता था कि चंदा मामा दूर गए, ये चाँद को ही कहते हैं। तो अब चंदा मामा जो है वो दूर नहीं है, अब इंडियन हुकूमत जो है वो चाँद पर भी होगी। तो ये एक बहुत खुश आइंद बात है। और ये कब का चला और ये पाँच बज के उनतीस तीस मिनट पर लैंड हुआ। और इस तरीके से अब बहुत से लोग जो इसको लाइव मनाजिर अभी भी देखना चाहते हैं, और वहां पर स्पीच भी होगी नरेंद्र मोदी साहब की, आप इसरो के पेज पर जाके उसको देख भी सकते हैं। तो ये एक अचीवमेंट है और chandrayaan 3 ने बड़ी कामयाबी से लैंडिंग कर ली है चाँद की सतह पर। Thank you.